इसका end बहुत ब्यूटिफुल है तो अंतक जरूर देखेगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ अगर आपको अच्छा लगता है तो ब्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजे इसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है अब इना किसी दरीक है इस मोवी को एक्स्प्लें करना स्टार्ट करते है मोवी स्टार्ट होती है और हमारे मेन क्यारेकेटर मार्टिन और गाबी यह दोनों हमें दिखाये जाते है इनकी लाइफस्टाइल में ये डेटिंग एप पर स्वाइप कर रहे थे जो भी इने अच्छा लगता है इनके साथ वो इंटिमेट हो जाते है मार्टिन एक हॉस्पिटल में फार्मसिस्ट है उसके एक कलीग है जिसका नाम में जोना जोना अपना हायर एजूकेशन करने के लिए अभी हाँ से जाने वाली थी उसे हैती है आज मेरा लास्टे है मेरे साथ पार्टि में चलो मार्टिन इस पर ज़रा सोचता है फिर उसे कुछ और काम थे तो उसने मना कर दिया यहाँ पर उसने जोना को भी नोटिस किया पर फिर भी वो अपनी डेटिंग अप पर स्वाइप करने लगया पैरललर में हम गावी को देखते है जो एक फिजियो थेरिपिस्ट है यह दोनों आज भी स्वाइप करकर अपने लिए डेट ढून लेते हैं डेट पर जाने से पहले मार्टिन अपने फ्रेंड्स के साथ था उसमें से एक फ्रेंड ने मार्टिन के एक्स वाइफ के बारे में बात करना स्टार्ट कर दिया कह रहा था कि मार्टिन का एक टाइप है मार्टिन अपनी एक्स वाइफ को लेकर बहुत ही ज़ादा सेंसिटिव है उसे इसके बारे में बात करना थोड़ा भी अच्छा नहीं लगता तो अपने फ्रेंज को छोड़ कर वो चला जाता है वो अपनी डेट से मिला और बहुत सारी बातें उसने किये पैरलल में गैबी भी अपनी डेट से मिलती है उसके साथ उसके घर पर चली गई ये दोनों इंटिमेट तो हुए पर गैबी साटिसफाइड नहीं थी वो ऐसे ही घर पर आ गए मार्टिन भी अपनी डेट को घर लेकर जाता है पर उस ज़रा बीमार लग रही थी और स्वाइब करना स्टार्ट किया दोने एक दूसरे को इंट्रेस्टिंग लगे तो उनका प्रोफाल भी मैच हो गया मार्टिन गैबी को मैसेज करता है कहता है मैं खुछ भी सीरियस नहीं चाहता विदाउट स्ट्रेंग्स वो उसके साथ इंटिमेंट होना चाहता है कैबी भी यही चाहती थी तो यो दोनों बार में मिले मार्टिन कहता है हम मेरे घर जा सकते है पर कैबी उसके साथ पहले ड्रिंक करना चाहती थी मार्टिन इस dating app के बारे में उसे बात करता है क्याता है कभी-कभी लगता है कि मुझे exploit किया जा रहा है सिर्फ उसके looks को देखकर लड़के उसे swipe right करती है कोई भी उसे actual में नहीं जानता फिर भी ये need थी तो इसलिए उसे उसे use कर रहा था मार्टिन अपने career को लेकर जादा satisfied नहीं था उसे लगता है कि वो एक जगा पर stuck है रहा से निकलने के लिए वो कुछ करने भी नहीं वाला ऐसे बहुत सारी बाते इन्होंने की फिर dance किया बार में कुछ games खेले इन दोनों को एक दूसरी की company बहुत अच्छी लगी ये दोनों जब बाहर आए तो गैबी उसे सच सच बता देती है क्यों किसी और के साथ date पर थी है मार्टिन कहता है इसे मुझे जादा कुछ फरक नहीं परता गैबी को लगा था इनकी date यहीं खतम हो जाएगी सुबा का भी मार्टिन की बच्पन की फोटोज देखती है ये दोनों मिलकर शावर करते है मार्टिन उसके लिए breakfast बना रहा था क्याबी को स्क्रैमबर्लेक्स पसंद नहीं है पर मार्टिन कहता है तुम्हारे लिए में special बनाऊंगा तुम्हें अच्छे लगेंगे गैवी को कभी भी पसंद नहीं आते थे पर आज उसे अच्छा लगा वो मार्टिन से पुछती है इसमें special क्या है मार्टिन कहता है बहुत ही छोटी छोटी चीज़े होती है पर उन्हें perfect करना पड़ता है वेल अक्चुली यह मूवी का बहुत important scene है इसके बारे में आपको बाद में पता चलेगा आज इन दोनों का day off था तो decide करते है एक साथ बिताएंगे यह अलग-अलग जगा पर गे paintings देखी बहुत मज्य की है गैवी फिर अगली सुभाई अपने job पर जाती है यह दोनों frequently एक दूसरे से मिलने लग गए इनका एक साथ रहना यह बहुत important था तो मार्टिन गैवी से उसके घर में moving करने के लिए पूछ लेता है यह सब बहुत fast था पर गैवी को इससे कुछ भी फरग नहीं पड़ा इसके लिए वह हाँ कही देती है इसके बाद यह movies देखते थे अलग-अलग जगा पर जाते थे एक दूसरे के साथ बहुत थी beautiful सा time बिताते थे एक दिन मार्टिन गैवी को अपने best friend और उसकी wife से मिलवाता है अपने बैरन से मिलवाने के लिए लेकर जाता है गैवी और मार्टिन के फादर मिलकर cook कर रहे थे यहाँ फादर से गैवी को पता चला कि मार्टिन की मदर को dimension है उसे कोई भी चीज़े सही सी याद नहीं रहती गैवी के लिए surprise था मार्टिन को यह जीज़ उसे बतानी चाहिए थी घर में गैवी ने notice किया कि मार्टिन के बच्पन में उसकी sister के साथ photos है मार्टिन ने अपनी sister के बारे में कभी भी उसे बात नहीं की थी यह सब जब lunch कर रहे थे तो मार्टिन की mother मार्टिन की ex-wife के बारे में बुछती है यह सब कुछ गैवी के लिए बहुत ही uncomfortable था वो मार्टिन से बुछती है तो कहता है घर जाकर हम बात करेंगे घर आने पर वो बहुत गुसा थी कहती है तुमने अपनी sister के बारे में अपनी mother के बारे मुझसे बात क्यों ने किये मैं तुम्हारी girlfriend हूँ तुम मुझे सब कुछ चीज़े बतानी चाहिए मार्टिन कहता है यह सब मेरा past है तो मैं इससे बारे में जानना क्यों है गैवी उसे irritate कर रही थी मार्टिन हार मान कर बता देता है उसकी sister की एक car accident में डेत हुई थी इसके बाद उसकी family पहले जैसे कभी भी नहीं रही यह उसके लिए बहुत ही sensitive topic था पर फिर भी उसे बात करनी पड़ी इस पर वो गैवी पर भी गुसा था इसके बाद नेक सीन में मार्टिन अमने best friend के साथ था उसका best friend उसे पुछता है क्या तुम गैवी से प्यार करते हो मार्टिन कहता है कि हाँ उसने मार्टिन से का तुमारी ex girlfriend को baby हुआ है मार्टिन और उसकी ex girlfriend इनका break up हुए 10 साल हो चुके है पर फिर भी उस पर believe नहीं कर पाता गैवी जब काम पर थी तो उसके यहाँ एक patient आया वो गैवी को पहजानता है क्योंकि उससे के बार में वो हमेशा आया करती है उससे नहीं पता था कि वो यहाँ काम करती है तो उसे देखकर वो बहुत surprise था उसके doctor के साथ appointment मेगरा हो गई तो फिर से गैवी से मिला उसे कहता है आज रात मेरे यहाँ party है अगर गैवी इस party में आई तो एक celebrity से उसे वो मिलवाएगा वो गैवी से यहता है कि आज में यहाँ आया तो मुझे लगता है इमें सिर्फ तुमारे लिए आया हू उसे वो बहुत पसन आई थी मार्टिन की कली कि वो उस party में जाएगी यह दोनों party में गए और किसी और के साथ intimate हो गए गैवी ने मार्टिन पर cheat किया तो उसे बहुत बुरा लग रहा था उसके पास है रोक कर उसे सब कुछ सच बता लेती है मार्टिन कहता है कि मैंने भी तुम पर cheat किया यह दोनों एक दुसरे से sorry कहते है इनको अपनी relationship नहीं तोड़नी थी तो decide किया एक therapist के पास जाएंगे अपनी relationship पर काम करेंगे जो एक दुसरे के साथ महसूस करते है यह कवे भी किसी के साथ भी नहीं किया therapist नहीं इनसे separate separate session किया वो मार्टीन से बोचता है तुमने cheat क्यों किया था वो गहता है मुझे life में कुछ exciting चाहिए था यहीं आंसर गैबी का भी था therapist इन दोनों से बात करता है कहता है तुम दोनों को एक दुसरे के साथ honest रहना चाहिए छोटी छोटी चीजों को लेकर try करो इसे तुमारे relationship बहुत powerful होगी इन दोनों ने फिर बात की फिर फास्ट टाइम में किसके साथ intimate हुए थे मार्टीन को एक बात खाये जा रहे थे गहता है चब में छोटा था तो अपनी sister को shower में देखता था उसे लगता है कि गैबी को अगर यह बात पता चले आज जब इंटिमेट हुए है तो इसमें कुछ अलगी passion था यह दोनों फिर मिलकर decide करते है एक दूसरे से कभी भी जूट नहीं कहेंगे अगर उन्हें कोई और अच्छा लगता है तो उसके साथ वो intimate हो सकते है और by the end of the day यह एक की relationship में हैना चाहते है इसी तरीके की open relationship अब एक try करने वाले है एक दिन यह दोनों एक party में कहे मार्टिन को एक लड़की अच्छी लगी थी तो गैबी कहती है तुम जाओ और उसके साथ बात करो मैं तुम दोनों को देखती रहूंगी इसी party में गैबी लैरी से मिलती है लैरी एक middle age का millionaire है गैबी को उसे बात करकर hangout करकर अच्छा लगा party खतम हो जाने के बार गैबी और मार्टिन यह दोनों एक साथ घर गए गैबी उससे कहती है कि मैं चाहती हूँ तुम मेरे सामने lap dance लो गैबी जब किसी और date बरोगी तुम मार्टिन उस पर नज़र अगना चाता था ये भी ओ ट्राइ करते है ये सब चीजे करने की वज़े से एक दुसरे से और भी attracted हो गए थे एक दिन ये दोनों एक लड़की को भी घर पर लेकर आए उसके साथ intimate हो गए इनकी जिस तरह की relationship है इसे relationship को लेकर एक author ने book लिखा था वो इस author से एते हैं कि हमारे relationship strong हो रही है author उन से एती है जो विए आप कर रहे हो ये आपकी relationship के लिए सिर्फ एक step है इसी तरीके से वो continue नहीं कर सकते इस बात को इन दोनों ने seriously नहीं लिया लेरी ने Gabby को अपनी board पर invite किया था तो वहाँ वो चली जाती है लेरी Gabby से बोचता है तुमारा boyfriend है पर फिर भे तुम यहाँ हो Gabby अपनी relationship के वारे में उसे explain करती है लेरी कहता है कि ये चीज work नहीं करेगी हर एक relationship एक transaction होती है finally इस world में आदमी अकेलाई होता है सिर्फ थोड़े time के लिए company ढूनता रहता है इसी वज़े सो Gabby के साथ time spent करना चाता था इसके parallel में Martin अपने friend की साथ था उसका friend उसे बुचता है या इन सब जीजों से तुमें कोई problem नहीं Martin कहता है Gabby किसी और से satisfied नहीं होती finally वो मेरे पास ही आ जाती है इसी वज़े से उसे कोई भी problem नहीं है Martin आजकल ज़रा tension में था एक दिन वो बार में गया तो उसके Gabby की friend की friend जिसका नाम में Blake ये उसे वहाँ मिली ये उसके साथ बेट कर drink करने लग जाती है वो उससे कहती है तुम कोई ना कोई चीज को लेकर tension में हो मुझे बता डालो Martin को नहीं बताना था पर फिर भी उसके force की वज़े से वो बता देता है वो कहता है कि मुझे अभी भी पता चला मेरी girlfriend को baby हुआ है वो जब relationship में थे तबे भी उसकी girlfriend pregnant थी वो उसका miscarriage हो गया उस वक्त उससे सही से बात नहीं कर पाया उसी वज़े से relationship तूट गई वोसे लगता था कि वो हमेशा उसके लिए है पर उसकी girlfriend life में सही तरीके से move on कर चुकी है तो upset था Blake realize करती है कि Martin को यह सब बाते Gabby को बतानी चाहिए वो uncomfortable होकर यहां से चली गई Martin इन सब बातों से बहुत disturb हो गया था वो रात में Gabby के पास आया उससे बात करना चाहता था पर Gabby बहुत थक चुकी थी वो रात में अपने ex-girlfriend की सब photos उसकी videos देखता रहता है इसके बाद Gabby फिर से Larry के साथ डेट पर की आज राते दोनों intimate हो गए थे अगली सुबा जब में Martin को पता चला तो इस बात से वो जेलस था अगली सी जब Gabby अपने friend से मिली तो उससे पता चला Martin और Blake यह दोनों एक दुसरे से बात कर रहे थे Martin ने उसे जो जो कहा था इस सब कुछ Gabby को पता चल गया वो इस बात से बहुत गुसा हो गए वो Martin का laptop चेक करती है यह उसे पता चला कि Martin अपने ex-girlfriend को email लिख रहा था Martin की घर आने पर इस बात से इन दोनों में बहुत बड़ा जगड़ा हो गया वो इसे गहती कि तुम ऐसा कर कैसे सकते हो Martin कहता है तुम में Larry को डेट कर रही हो Larry ने Gabby को एक निकलेज दिया था इसके बारे मार्टिन को पता नहीं था अब उसे पता है तो गहता है तुमने इसके बारे भी मुझे नहीं पता है Gabby चाहती थी कि उससे बात करे पर मार्टिन कहता है मैंने कोशिश की थी इन दोनोंने एक दूसरे से बहुत बुरी बाती की Gabby घर छोड़ कर Larry के साथ रहने लग जाती है एक दिन मार्टिन अपने फ्रेंड के साथ था तो गहता है Relationship इस तरीके से नहीं होती जब भी तुम्हें लगता है तो break up कर लेते हो किसी और को date करने लग जाते हो जब आप किसी से प्यार करते हो तो relationship को लेकर work करना पड़ता है आप में fights होगी पर फिर भी आपको उस person की साथ ही रहना है इस तरीके से अगर तुम give up करते रहे तो कोई भी relationship successful नहीं होगी Larry के friend ने एक बार अपनी grandfather से पुझा था इस successful marriage क्या होता है grandfather ने कहा यह ऐसे एक अबर जो कभी भी एक दूसरी को छोड़ करने जाते कुछ भी हो जाए हमेशा एक दूसरी का साथ देते है मार्टिन के friend ने उसे कहा यह सब चीज़े बहुत ही simple है इससे complicated मत करो जब Gabby Larry के साथ थे तो कहता है मुझे मेरे business के लिए 3 months के लिए ज़रा travel करना पड़ेगा वो Gabby को भी उसके साथ आने के लिए कह रहा था Gabby इस पर सोचने वाली है Larry कहता है कि एक्स बहुत ही perfect है Gabby को फिर से मार्टिन की याद आती है मार्टिन ने कहा था कि छोटी चोटी चीज़े होती है इनका अगर आप ध्यान रखे तो चीज़े beautiful हो जाती है relationship में इनी चोटी बातों का ध्यान रखना चाहिए वो मार्टिन से फिर से बात करना चाहती थी आज राद Larry के हाँ party थी इसी party में Blake भी आई हुई है Gabby को लगा था कि Blake और मार्टिन ने दुनों intimate हुए थे इस बात की वज़े से वो बहुत ही upset है और Blake को इस party में नहीं देखना चाहती थी वो बहुत upset होके इस बारे में उसने Larry से बात की Larry कहता है कि वो मेरी guest है में उसे इस तरह से नहीं निकाल सकता Gabby upset होकर वहाँ से चली कई एक दिन अचानक Martin को अपनी ex-girlfriend का call आया वो उसे मिलना चाहती थी मिलने के बाद Martin उसकी baby के लिए उसे congratulate करता है वो कहती है मुझे baby होना यह मेरी life का बहुत beautiful part है वो Martin से sorry कहती है उसने कहा हमारे relationship में मैंने सब चीजों को लेकर तुम्हें blame किया था miscarriage के बाद हम दोनों hurt थे इस तरीके से हमें नहीं act करना चाहिए था मार्टिन पोचता है क्या तुम खुश हो वो कहती कि हाँ पर इस तरीके से खुश होना यह उतना exciting भी नहीं है कभी-कभी उसे bore भी होता है पर फिर भी उसे यही life चाहिए जिस तरीके से मार्टिन की life है थोड़ी सी excitement के लिए वो long term खुशी के बारे में कभी भी नहीं सोचता एक stable relationship में नहीं जाता इन सब चीजों से उसकी ex-girlfriend तंग आ गई थी और अब वो एक stable relationship में है वो कभी-कभी bore लग सकती है पर फिर भी ultimately यही हमें खुशी देती है मार्टिन अकेला पड़ चुका था उसे बहुत बुरा लगता है अगली दिन लैरी और गैवी फिर से बात करते है लैरी कहता है क्या तुम मेरे साथ आ रही हो गैवी कहती है कल राज हुआ क्या उसके बारे में हम बात नहीं करेंगे लैरी कहता है कि तुम सिर्फ जरा out of control हो गई थी इसमें कोई भी बड़ी बात नहीं है वो Gabby को ज़्यादा seriously नहीं लेता उसे लगता है कि Gabby किसी भी चीज़ को लेकर serious नहीं है इसी वज़े से हमेशा dating करती रहती है लैरी उसके साथ है क्योंकि उसे लगता है कि ये relationship सिर्फ एक transaction है Gabby उसके साथ रहेगी इसके बदले में वो पुरा world उसे घुमाएगा ये सब बात ये Gabby को सही नहीं लेगी Gabby उसे गहती है तुम जो बात करे हो इस सिर्फ तुमारे लिए सही है वो इस तरीके से इस relationship में नहीं रह सकती लैरी की life figure out है उसे कोई भी चीज़ के बारे में वरी नहीं करनी Gabby ने realize किया कि उसने अपनी life अब तक start भी नहीं की उसने realize किया है कि वो Martin से बहुत प्यार करती है उसके साथ अपनी पूरी life spend करना चाहती है Martin के पास आकर उसने कहा मुझे कुछ serious चाहिए जिसे मैं अपना मान सकू मुझे लगा था कि मुझे नहीं चाहिए पर मैं एक करना चाती हूँ मुझे लगता है मैं अगर इस relationship में efforts डालूंगी तो सब कुछ सही हो जाएगा जब मैं तुमारे साथ थी तो हमारे relationship इसी magic की तरह थी Martin भी बहुत hurt था पर वो Gabby से ही प्यार करता है वो कहता है पहले हम जो भी कर रहे थे ये कुछ भी नहीं चलेगा Gabby भी इसके लिए मान जाती है Gabby को पता है उससे भी पहली तरह कुछ भी नहीं चाहिए Martin कहता है हम दोनों इक दुसरे से board हो जाएंगे Gabby कहती है फिर भी हम एक साथ रहेंगे हम अपने आपको याद दिलाते रहेंगे क्यों हमें एक साथ रहना है हम एक दुसरे से कितना प्यार करते है इन दोनोंने promise किया एक दुसरे को अनाय करेंगे fight करेंगे फिर भी हमेशा एक साथ ही रहेंगे क्योंकि पैर के लिए हमें जगर ना पड़ता है पर ultimately एक दुसरे का साथ ही सबसे important है इसे एक powerful message के साथ एक movie end हो जाती है इस movie की relationship इसकी settings यह शायद गलत लग सकती है पर behind the story अगर हमने इस बारे में सोचा तो यह बहुत powerful सा message यह movie देख करके अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इसे like कर दीजेगा यह बहुत सारी movies लेकर आत रहेता हो तो प्लीज इस channel को subscribe कर दीजे और bell notification icon दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नए movie के साथ तब तक लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखे है